महाराष्ट्र जैसे प्रगतिशिल राज्य में जो पिछले कुछ दिनों से घटना चल रही है और ये घटना के अंदर जिस तरह के मामले सामने आ रहे हैं मामले ऐसे सामने आ रहे हैं कि डीजी कक्षा का अधिकारी एक चिट्थी लिखता है मुख्यमंत्री को और ये चिट्थी में ये बताता है ये जो महराश्टर के ग्रह मंत्री है उसने एक एक कक्षा के अधिकारी को पुला कर 100 करोड रुपे की उगाई करने के लिए कहा है और ये सो करोड रुपे की उगाई अगर नहीं मिली तो उसके हिसाब से जो घटनाय बनी है और यही अधिकारी है जो एननाय की गिरफ में आज है एंटिलिया जैसे मकान के नीचे जिलेटिन स्टिक रखी हुई गाड़ी के अंदर वो गिरफतार होता है और इस अधिकारी को ग्रामंत्री ये कहता है कि तुम सो करोड की उगाई 1772 बार है इसमें से जाके सो करोड की उगाई लाके दो ऐसी घटना के अंदर और कल तक जो भाट चली थी ग्रामंत्री ने इस्तिफा देना चाहिए आज तक ये चिठी आने के बाद मुख्यमंत्री जी ने कुछ भी नह कहा है इसके उपर एक शब्द मुख्यमंत्री जी नहीं बोल रहे है ये महराश्ट्र की सरकार जिस तरह से चल रही है वहां के लोगों में महराश्ट्र के लोगों में ये धारना है कि ये लूट बाट करने के लिए लूटने और व्यापारियों को डराने के लिए सरकार का रहा है सरकार अपने अधिकारियों को अपने प्यादों को इस तरह से इस्तमाल कर रही है कि सो सो करोड की उगाई केवल मुंबई जैसे शहर में और शहरों का क्या हल होगा और शहरों का आखड़ा क्या है तो मेरी आप से सरकार से यह मांग है कि इस पर कारवाई होनी चाहिए सी वियाई से इसकी जाच होनी चायिए और महाराश्य की सरकार को तावर तोग तक मुख्यामंत्री और गुरों मंत्री न Kimchi ने तक मुख्यामंत्री आप देतौरा केश संँelo द्रेक जी सभापति महोद्य बहु हाँ हमारे साथी मानी कोटगी ने बात रखी है मैं उसमें से किसी भी बात को दोहराऊंगा नहीं महुदै ये पूरी दुनिया जानती है भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंतर है जहां लोकतंतर है वहाँ लोगतांतरिक मुलियों की इस्थापना की जिम्मेदारी भी सरकारों की है लेकिन जब ये जिम्मेदारी शास्की अधिकारी या पुलिस अधिकारीों की पोस्टिंग की नीलामी में बदल जाए तब ये विशे किसी राज्य का नहीं होता ये देश का विशे बन जाता है सबाबती महोदे महत्मून बात जो सदन को जानना चाहिए वहाँ पर आखिरकार क्या वज़े है जिस A.S.I. की बात आ रही है जिसको सौ करोर रुपे का लक्ष दिया गया था उस A.S.I. के समर्थन में सायद देश की पहली घटना होगी कि मुख्यमंतरी उसके समर्थन में प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं और ये बताते हैं कि वो देश का सर्वस्रेष्ट पुलिस अधिकारी है बाद में सौ करोर रुपे का आरोप लगाने वाला विक्ती भी कोई और नहीं है उनका ही पुलिस कमिश्णर है और ये वो पुलिस कमिश्णर है जिसकी तारीफ में बाकाइदा सरकारी पत्र में लेख लिखे जाते हैं क्या वजह है ऐसा बापती महुत है कि एक पुलिस कमिशनर जिसकी तारीफ में अकबार में लेख लिखे जाते हैं एक A.S.I. जैसा विक्ती वो क्राइम ब्रांच का 16 साल तक निलंबन के बाद बहाल होता है वो परस्तियां क्या है जिसमें 16 साल के बाद उसको बहाल करना पड़ता है क्राइम ब्रांच का इंचार्ज बनता है 100 करोड का लक्ष उसको दिया जाता है और मुख्यमंत्री मौन है ये बेमेल गड़बंदन की सरकार है वहाँ वहाँ राष्टवादी कॉंग्रेस पाइटी के वरिष्ठ नेता कल रात तक कह रहे थे कि ये मामला गंभीर है इसमें कारवाई होना चाहिए मुख्यमंत्री नरने करेंगे लेकिन क्या वज़े है कि आज सुबह भाषा बदल गई सभापती महुदे और आज कह दिया गया कि नहीं नहीं कोई स्तीफा नहीं होगा क्या वज़े है ग्रह मंत्री से किसी तरह का डर है क्या कि ग्रह मंत्री कहीं ऐसा नहो कि सारी बातें उजागर कर दे कि ये सौ करोड में से हिस्सा किस किस के पास जाता था और इसलिए ये विशे आज पूरे देश का है ये छोटी बात नहीं है किसी देश के किसी प्रांत के ग्रह मंतरी के उपर ये आरोप लगाए एक पुलिस अधिकारी डी जी पी स्तर का पुलिस अधिकारी की 100 करोड का लक्ष दिया है पूरी की पूरी सरकार महौने पूरा से कि इसकी निश्पक्ष जाच होना चाहिए मुख्यमंत्री सहिद पूरी सरकार को स्टीफा देना चाहिए और केंद्री जाच अजेंसियों से इसकी निश्पक्ष जाच कराई जाना चाहिए कपिल पाटेल आपको मौका मिलेगा प्लीज अभी पैठिये आपको अभी नेक्ट आपको अग्रा आप पैठिये कपिल पाटेल मुंबई के कमिश्टर में मुक्यमंत्री को जो पत्र दिया है वो आपको आपको गंबीर पत्र है अद्यक्ष मोदै इस विश्टर में मुक्यमंत्री जी ने इनकोईरी करने के बजाए वो लेटर के उपर अपनी प्रतिर के अलग अलग तरक से दी है ये पहला लेटर नहीं है इसके पहले महारश्टर के डीजी ने भी एक लेटर दिया था सुबोत कुमार जी ने वो वहाँ से जो महारश्टर सरकार में चला है यह सब गोटाला उसको कंट्राल के वो प्रतिर युक्ति पे केंडर सरकार में आ गए जो सव करोड रुपया एक यह को बोला जाता है वसुल करने के लिए यह आति गंबिर बाब है मैं आपके माध्यम से सदन को यह बताना चाहता हूँ कि कल इस मामले में वरिष्ट नेता जी ने कहा था कि मामला आति गंबिर है लेकिन शाम तक क्या परिवर्तन हो गया पता नहीं बाद में कहा गया कि अभी रिजाइन देनी की जुरत नहीं है इसका मतलब ऐसा है कि शायद ग्रहमंत्री जी ने बोला होगा कि अगर मेरा रिजाइन लिया तो मैं सारे नाम ले लूँगा सब की पोल खोल दूँगा अईसा अगर होगा है तो इसकी जानकारी नाये खिरा सामें सभापती महोदाई धन्यवाद पिछले एक पिछले 14 महिने में कई प्रयास करने के बाद भी महारश्चा के महाविकास अगरिका जो सरकार है जोहा का नेतुरत्व मानेनिया उद्दोजी ठाकरे मुख्यमंत्री के नाते से कर रहे है इस सरकार को दूर करके अपना भाज़पा का सरकारवास तापिक करने के जो प्रयास चल ले थे वो पुरी तरगे से असपल हुए है इसके लिए कई कपट निती राज़किया कपट निती चलाने का काम दुर्बा के से केंदर सरकार के माद्यम से हो रहे है है सभापती मोदाई हो रहा है और जीस परंबिर सिंग का उल्लेक लेकर आज जरोवर में बात करने का अपने मौका दिया सभापती मोदाई या परंबिर सिंग हाई कौन हाई कौन सभापती मोदाई मैं भी उसके कारणा में आपको पढ़के दिखाता हूं मुंबाई के उस वक्के रुबेरो कमिश्रर उन्हें ने बताया ये परंबिर सिंग ये राजे की अट्डा चलाने वाला एक आत्मी है और इस परंबिर सिंग के भारे में एक डोंग डावदवी पोलिस स्टेशन के एसीपी डांगे अनुप डांगे इन्होंने दो फेबरारी 2021 को वहां के हें सेकरेटी को लेटर लिखा है और उन्हेंने कहा है परंबिर सिंग ये उस वक्के भरत्षा जो और उनके जो नवले है ये पप चलाने वाले लोग और जो परदेशी स्कैम में जो अठके हुए लोग इनका ये दलाल है ऐसा इंजाम एससे पी मिस्टर अनुप डांगे ने किया है अगर ये लेटर अगर पढ़े सभापती मोद अगर ये लेटर में पढ़ा के दिखा आपको दिखा हुआ को एक मोश करप्टेड अब आप बोले आप बोला प्रारम करी आप बिट्टू आप बोलना प्रारम कुई है आपका नाम बोला जा चुका है जमनेची श्री ग्रीज बापड़ जी अध्यक्श महाराच्, अध्यक्षम हो दे, या महाराष्टा मदे आत पर्यंता गुनेकार खंडरी मागातोते आता सरकार खंडरी भागाएला लगले ग्रोमंती खंड़नी मागाईला लागलेट मंजे कुमपन शेथ खायला लागले पानाला ताद लागले अणि सरकार प्रेष्टों होत थाले त्या मुझे ताबर्दों महाराष्ट्रा मदे राष्ट्रपती राजवाट लागू करा अजया कुड़ें आट राच तका यहंची सवा कराद माघने महाराष्ट वाले कायदा सुल योस्ता राइले लिनाया कायदा सुबसे जिनर्वे उड़ले माराष्टराच योडे कायदा सुबसे कुरुन आपर योड्यों बोलिस है कंड़नी मागायलक लागले जब पोलिस आलदा मंच्ञाम्स आशिर हुआ के, मुक्षा मंच्रहम्स आशिर हुआ के? शरीरवनेे सिंधी बोली बोले प्लीस चेर्मेंस सहब ये बहुती गंबीर मुद् wellbeing है इस पे अकेरी भराश्रा की बात नहीं है सारे देश की बात है और बहुत ही ये चिंता की बात है लेकिन ये होता कहा है क्यों जहां पर आपिशन गौर्मेंट्स हैं वहां पर ये फेडररिजम क्यों तोड़ा जाता है वहां पर क्यों देश में की एगेंसियां आके दखल देती हैं और उसके बाद सर प्लिटीकल लोग आफिसर जो होते हैं वो निकल जाते हैं हम अपने आपको ज़रूर बुरा बला यहां कहके चाहे ऐसेंबली हो चाहे पेपर सो आप सरनी निकलने चाहिए यही ऑफिसर था जो उनको बहुत अच्छा लगता था यही ऑफिसर है जो आप जिन होने यह काम किया यह दोनों तरफ आफिसर रहते हैं लेकिन वहां की सरकार की उपर सर अगर यहां से आप आफिसर बेहजेंगे तो बरदाश नहीं किया जाएगा महाराश्टरा में ऐसा एक स्टेट है ऐसी शांदर स्टेट है जो आप वो भी मत्या परदेश की तरह तोड़ना चाहते हैं वहा मेरे कॉलीग्स यह हाउस में यह बता रहे हैं महाराश्टर में किस तरीके से खंडनी वसूली का काम किया जा रहा है मैं आपको बताना चाहूंगी जो व्यक्ति 16 साल सस्पेंड रहा जो व्यक्ति 60 दिन पुलिस चेशन में रहा जेल में रहा उसे फिर से री जोइनिंग किस बेस पे की गई जब बीजेबी की सरकार थी जब उद्धो साहब ने खुद मानेनिय देवेंदर फंडविस साहब को फोन किया और उन्होंने कहा इस व्यक्ति को सचीन वाजे को इनको री स्टेट कराना चाहिए री जोइनिंग सर्विस देनी चाहिए तब आदेनिय नकार दी उनकी पूरी हिस्टी देखते पराबर उन्होंने झाचीन वाजे को जोइनिंग नहीं कराई अरम्रग्रव मंत्री का नाम आ रहा है, अद्देक्स मौट है, बहुत important subject है, अगर इस तरीके से देश में खंडेनी वसूली का चकर शुरू यूँँआ तो बुरे देश में यह चीज़ों को पॉलम पढ़िया चाहिगा, मैं आपको बताती हूं कि हमारे महाराश्रम में ताकि कोई इसमें इंडॉल्व नहीं है किसकी ट्रांसफर कहां से करनी है किस से खंडे नी वसूल करनी है और यह जो यहां पर खड़े हैं जो सीय सर्वाइब के बारे में बात कर रहे हैं अगर सिर्फ मुंबई से 100 करोड वसूली अगर महीने की ओती होगी तो पूरे महाराश आप प्रारंब कीजे आप बोलिए चौधरी जाब आप प्रारंब कीजे सभापती सभापती मौदे आपको बहुत-बहुत धन्यवाद एक पहुत ही महतुपूर्ण विसे पे बोलने का मुझे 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 मुरका दिया मैं यह बताना चाहूंगा कि पुलीस अधिकारी छिट्री लिखने के पहले मुझे मंतरी से मुझे मंतरी को ब्रीव किया और उसके बाद में और जो कि नहीं करना चाहिए था, वो NCP के सुप्रीमों को भी ब्रीब किया, और उनको ब्रीब करने की काज जरूठी और उसको ब्रीब करने के बाद, उसने मदबूर होकर करके ये पत्तर लिखना पड़ा, और पत्तर में बहुती गंबीर आरोप, और ऐसे आरوप पूरा जो सर ये तीन पईयों की सरकार है एक पईया दूसरे के साथ चल नहीं रहा है महराश्ण में ये सवाल उठाया जा रहा है कि आज एक डीजी लेवल के IPS ऑफिसर जब कह रहे हैं कि एक API को 100 करोड महिने की वसूली करने कहां जा रहा है तो आप उसका गणित करेंगे 100 करोड इंटू 12 महिने मतलब आप सोचिए 1200 करोड और उसके बाद आने वाले 5 साल जब एक API से 6000 करोड की अपेक्षा हो रही होगी तो आप सोचिए राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी, NCP के ग्रह मंत्री और कितने API से पैसा उस्वूल करना च करते हैं यह भी बहुत सवालिया निशान खड़ा रहता है दूसरी जरूरी बात सर मुझे यह समझ नहीं आ रहा है जब ग्रह मंत्री नाशनलीज कॉंग्रेस पार्टी का है वह हिंमत कर रहे हैं कि हम पैसा भी लेंगे और हम हमारा इस्तिवा भी नहीं देंगे तो शिवसे को पारित करने हैं काफी